हेलो एवरिवान वेलकम टू कॉमर्स लेक्चर्स आज हम करेंगे क्लास 11 बिजन स्टुडीज एंद हमारा टॉपिक चल रहा था अब्जेक्टिब्स ऑफ बिजनस उसमें सबसे पहला अब्जेक्टिब्स था आपका एकनॉमिक अब्जेक्टिब्स हुमारे खतम हो चुके हैं अब हम करेंगे हमगे अपना सेकिंड अब्जेक्टिब विज इस शोशन अब्जेक्टिब्स तो शोशन ऑब्जेक्टिब्स क्या हैं बिजनस के वह हम पढ़ते हैं तो शोशल से मतलoll ए प्दिव सोचाइटी की हम बात कर रहे हैं So business use resources of society Business जो होता है वो हमारे society के resources यूज करता है तब ही तो वो production वा किना कुछ करता है Earn profit by selling its product to society और वो profit कैसे कमाता है अपने product society को बेच के हमें ही लोगों को बेचता है तब ही जाके तो business को profit मिलता है वो पैसे कमाता है हम ही नहीं होंगे तो पैसे कैसे कमाएगा आगे बढ़ते हैं So business man must do something for society also because it can't survive for a long run by ignoring society's interest तो अगर वो society के interest को ignore कर देगा, society के बारे में ही सोचना बंद कर देगा तो क्या होगा? Long run तक वो survive नहीं कर पाएगा, लोग उसके against हो जाएंगे और उसका product खरीदेंगे ही नहीं So इस चीज की जुरत है कि वो society के लिए भी कुछ करे अब वो society के लिए क्या करे वो हम पढ़ते हैं Supply of desired quality of products Society के लिए उसको क्या करना है कि अच्छी quality के products देनी है, जब भी customer demand करता है, तो जो वो products देगा वो अच्छी quality के होने चाहिए तो survive in long run and to maintain goodwill अगर आप उसको लंबे समय तक survive करना है, competition में लंबे समय तक टिके रहना है अपनी goodwill बना के रखनी है तो क्या करना पड़ेगा उसे quality goods provide करने पड़ेगे, यानि अच्छी quality के goods, ठीक है अभी second point हमारा क्या कहता है avoidance of unfair trade practices आपका जो business man उसको unfair trade practices में बिल्कुल शामिल नहीं होना है ना ही black marketing करनी है ना ही adulteration करनी है जैसे कुछ मिलावट वगेरा कर दी overcharging भी नहीं करनी है तादा पैसे चार्ज नहीं करने है hoarding वगेरा भी नहीं करनी है डिमांड हो जाती है और लोग high prices भी pay ओने को तेयार हो करते है कि हाँ भी हम ज़्यादा पैसे भी दे देंगे बस यह हमें यह चीज मिल ज़्यादार यह सब जीओ अब जीओ में भी होता है कास कर तो फिर एकदम से अपना stop निकालते है जब प्राइस बढ़ जाये तो वह जीओ जो है बिस्नेसमैन को ऐसे गेम्स नहीं खेलने है चीक है बिस्नेसमैन की रेपूटेशन कराब हो जाएगी आपके मन में यह आजाएगा कि नई इसके प्रोड़क्ट अच्छे नहीं होता है आप वह प्रोड़क्ट इग्णोर करना शुरू कर दोगे अगर बिस्नेसमैन ऐसा करता है तो रेपूटेशन तो चलो गई गई लोगों की नजरों में इज़त तो बिल्कुल चली गई साथ में वह पनिशेबल भी है उसे फाइन लग सकता है पैसे भरने पढ़ सकते हैं इंप्रिजनमेंट जेल हो सकते हैं या फिर यह चीदे दोनों ही हो सकती है उसे अगर वह अनफियर ट्रेट प्रेक्टेसेज में पार्टिसिपेट करता है तो let's move to third point third point is employment generation अभी businessman को क्या करना चाहिए employment opportunities create करनी चाहिए so unemployment यानि बिरोजकारी problem of every society हर society की problem क्या है unemployment बहुत सरी ऐसे लोग आपको जगा जगा पाचाहिए जिनकी बस कोई job नहीं है so businessman must create employment opportunities so businessman को क्या करना चाहिए जादा से जादा employment opportunities लानी चाहिए must give special consideration to handicapped disabled and poor people handicapped वगारा लोग जो होते है और जो लोग गरीब है उन सब लोगों को भी जो है special consideration देना चाहिए उन लोगों को भी मतलब opportunity देनी चाहिए है कि भाई तुम आओ और तुम भी apply करो चीक है this will also improve public image of businessman इससे क्या होगा job का businessman होगा उसकी public image भी improve हो जाएगी सबको लगी कि हाँ बहुत अच्छा businessman है यह सबको ही job opportunity equal opportunity देता है यह नहीं कि सरफ उन लोगों को opportunity देता है जो बहुत ज़रा experienced है उनको भी opportunity देता है जो disabled है poor people है उनको भी encourage करता है कि हाँ भी आओ तुम हमारी company में और apply करो job के लिए fourth point is social service and community service business man को social services में भी अपने आपको join करना चाहिए ठीक है large business organization can undertake various projects of community services जो बहुत बड़ी-बड़ी business firm होती है वो easily community services में काफी help कर सकते है कैसे they can run cherry table dispensaries ठीक है cherry table dispensaries start कर सकती है hospitals वगेरा start कर सकती है school वगेरा start कर सकते है वो they can give donations to NGOs NGO वगेरा में donation दे सकते है charity वगेरा दे सकते है इन सबसे क्या होगा they all increase the reputation of company company की reputation जो है इन सबसे काफी बढ़ जाएगी अभी हम चड़ते हैं fifth or last point पर फिफ्थ पॉइंट क्या कर रहा है avoidance of pollution अभी यो companies होती है उनको क्या कोशिश करनी चाहिए कि pollution कम से कम हो industries throw their waste in rivers, lakes, etc. industries क्या करते है अपना जितना भी waste होता है वह रीवर्स वगरा में चोड़ती है है और जो smoke वगरा आता है इन की चिमनी से वह सब क्या होते है environment को पल्यूट करता बहुत ज़दा pollution फिलाता है so it is a moral duty of businessman to add environment friendly techniques of production तो यह businessman के responsibility है and अपना जितना भी जो waste material है वो इस तरह से drain करे ताकि जो environment है वो pollute ना हो environment को कोई भी नुकसान ना हो thanks for watching this video please like share and subscribe झाल झाल झाल